नमस्कार दोस्तों। दोस्तों 28 मार्च 2024 को डाक विभाग ने एक सर्कुलर इशू किया और यह सर्कुलर सभी डाक विभाग के कर्मचारी प्लस जो ग्रामीण डाक सेवक कार्य करते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में, उनके लिए भी जरूरी है। आप देख सकते हैं मिशन कर्मयोगी डिवीजन से ये लेटर इशू हुआ है और सारे चीफ पीएमजी को ये और ट्रेनिंग सेंटर के जो इंचार्ज होते हैं उन सबको भेजा गया है। सब्जेक्ट में अगर आप देखेंगे तो regarding anti money laundering policy for PLI and RPLI course on Dak Karmayogi IGOT Karmayogi portal. आप सभी को पता है आईजीओटी कर्मयोगी पोर्टल पर आप सबको ट्रेनिंग करनी होती है और इसके लिए जो स्पेशल कर्मा पॉइंट्स दिए जाते हैं इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था। दो तीन वीडियो के पहले आप अगर देख जाएंगे तो उसमें मिल जाएगा। कर्मा पॉइंट्स क्या-क्या करने पर मिलते हैं, कितने पॉइंट्स किस एक्सरसाइज पर मिलते हैं, वो सब मैंने उस वीडियो में बताया था और कर्मा पॉइंट्स के बेनिफिट्स भी मैंने उस वीडियो में बताया था। तो अभी आज का जो वीडियो होने वाला है ये कर्मयोगी पोर्टल पे जो नया कोर्स है anti money laundering policy for PLI and RPLI। तो आरपीएलआई और पीएलआई को लेकर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग पॉलिसी एक कोर्स नया उसमें लॉन्च हुआ है, वो ट्रेनिंग आपको करनी है, वो ट्रेनिंग आपको अवेल करनी है। दोस्तों मनी लॉन्ड्रिंग का सिंपल मीनिंग होता है जो ब्लैक मनी है उसको वाइट करने की प्रक्रिया को हम मनी लॉन्ड्रिंग बोलते हैं। तो ये एंटी मनी लॉन्ड्रिंग मतलब इससे बचने के क्या उपाय हैं, तो उसके लिए प्रशिक्षण आपको करना है, ट्रेनिंग करना है आईजीओटी कर्मयोगी प्लेटफॉर्म पे। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं नंबर फोर्थ में अगर आप देखेंगे तो accordingly circles are requested to ensure that all development officers, counter postal assistant and CPC officials and Gramin Dak Sevaks undergo the training on Dak Karmayogi IGOT Karmayogi platform. तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको ये ट्रेनिंग दिखाई देगा और वहाँ से आपको ट्रेनिंग अवेल करना है सक्सेसफुली। और कर्मा पॉइंट्स के बारे में तो आपको पता ही है, तो वो आपको बेनिफिट होगा और जो आपकी नॉलेज है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर इस, इसमें भी वृद्धि होगी। तो सारे ग्रामीण डाक सेवक्स को भी ये ट्रेनिंग करनी है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी आज के वीडियो में, इतना ही। मिलेंगे नए अपडेट के साथ।